Hey guys welcome back to my channel once again और आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही यूज़फुल वीडियो लेकर आ गई हूँ। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि जब भी आप ऑनलाइन अपने shoes या अपनी बैलीज वगैरह ऑर्डर करते हैं तो ऑर्डर के वक्त कई बार बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन रहता है कि कौन सा साइज़ ऑर्डर करना है। तो आज की वीडियो में मैं कवर करने वाली हूँ कि आप लोग जब भी ऑनलाइन ऑर्डर करें अपने shoes या बैलीज वगैरह तो आप अपना साइज़ कैसे गैस कर सकते हैं और कैसे पता लगा सकते हैं कि आपको कौन से साइज़ का shoes ऑर्डर करने हैं। तो बिना किसी देरी के जल्दी से शुरू कर लेते हैं। इस प्रोसेस के लिए आपको सिर्फ़ टू थ्री आइटम्स की रिक्वायरमेंट है, वो मैं आपको बता देती हूँ कि क्या क्या चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ेगी। सो, आप लोगों को चाहिए एक ए फोर शीट एक मीजरिंग टेप ये हर किसी के घर में इजीली मिल जाती है एंड एक पेंसिल। अब बताती हूँ कि कैसे कैसे आपको अपने शू का साइज़ अपने पैर का साइज़ एग्जैक्ट मेजर करना है।
तो यहाँ पर मैंने ए फोर शीट रख ली है और उसके ऊपर मैं अपना फुट रखने वाली हूँ। अब अपना फुट रखने के बाद आपको पेंसिल से अपने फुट की प्रॉपर आउटलाइनिंग करनी है एंड आउटलाइनिंग बहुत ही मतलब क्लियर होनी चाहिए सो that आपका टो का टिप एंड आपका बैक ऑफ़ फुट दोनों क्लियरली आउटलाइन हो पाए। Now foot remove करने के बाद अब आपको टो की टिप एंड अपने बैक ऑफ़ फुट को लाइन करना है, बहुत स्ट्रेट लाइन खींचनी है क्योंकि वहीं से हम एग्जैक्ट मेजर कर पाएँगे अपने फुट का साइज़। सो, आप दोनों साइड एक स्ट्रेट लाइन मार्क कर दीजिए एंड इन मार्किंग को मैंने अच्छे से हाईलाइट कर दिया है।
जब हम अपने टो की एंड बैक ऑफ़ हील की मार्किंग कर लेंगे, उसके बाद हमें ज़रूरत पड़ेगी मीजरिंग टेप की, क्योंकि अब हमें मेजर करना है अपने फुट का साइज़।
Now measuring tape में मैं सेंटीमीटर वाला पोर्शन लूँगी क्योंकि मैं अपने फुट का साइज़ सेंटीमीटर में मेजर करने वाली हूँ। नाउ अब मैं मेजरिंग टेप के टिप को अपने फुट के टिप पे जो मैंने मार्क किया था वहाँ पर पुट करूँगी एंड इस लेंथ को मैं जहाँ पर मैंने फुट ऑफ बैक मार्क किया था वहाँ तक मेजर करूँगी। सो, मेजरिंग के बाद जो मेरा साइज़ आया है वो 23.5 आया है एंड इस साइज़ को मैं अपने मार्किंग पॉइंट पर मेंशन कर दूंगी 23.5। अब मैं एक और मार्क लगाऊंगी जिसमें मैं वन सेंटीमीटर एक्स्ट्रा लेकर मार्क लगाने वाली हूँ एंड मेरा प्रीवियस जो आया था वो 23.5 था। अब मैं 24.5 लेकर एक और मार्क लगाऊंगी एंड ये मार्क मैं क्यों लगा रही हूँ ये मैं आपको वीडियो में आगे बताती हूँ। नाउ इस मार्किंग को भी मैं सेम ही जगह पर एक सेंटीमीटर के गैप के बाद मेंशन कर दूंगी। नाउ इस मार्किंग से मुझे अपने फुट का साइज़ सेंटीमीटर्स में पता लग गया है कि मेरे जो फुट का एग्जैक्ट साइज़ है वो 23.5 है। नाउ अब ये जो मैंने साइज़ मार्क किए हैं ये मुझे हेल्प करेंगे मेरी ऑनलाइन एंड ऑफलाइन शॉपिंग में।
सो, एक सेंटीमीटर का जो मैंने यहाँ पर गैप लिया है बेलीज में क्या होता है हम लोग विदाउट सॉक्स भी वियर कर सकते हैं और उसके अंदर कुछ फॉर्म वगैरह नहीं लगी होती है। बट जब हम शूज़ सिलेक्ट करते हैं तो उसके अंदर हमें थोड़ा सा कुशन टाइप या फिर फॉर्म लगी होती है और अगर हम सॉक्स के साथ वियर कर रहे हैं तो हमें थोड़ी बहुत गैपिंग चाहिए होती है। इसलिए मैंने एक सेंटीमीटर का डिफरेंस लिया है दोनों चीज़ों के सिलेक्शन में। अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि आप ऐप पर कैसे अपने साइज़ के अकॉर्डिंग ऑर्डर कर सकते हैं। तो जल्दी से चलते हैं ऐप पर।
तो यहाँ सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगी अमेज़ोन की ऐप पर कुछ शूज़ ऑलरेडी मैंने सिलेक्ट किए हुए हैं, क्योंकि हर शूज़ में साइज़ गाइड नहीं अवेलेबल होती है। तो यहाँ पर मैंने एक पहली ओपन कर ली है और अब मैं साइज़ इसका चेक करूँगी कि कैसे मुझे इसका साइज़ सेलेक्ट करना है। यहाँ पर हमें यूके में साइज़ मेंशन किए गए हैं और नीचे यहाँ पर दी गई है साइज़ गाइड। हमने क्योंकि साइज़ सेंटीमीटर में अपना मेजर किया है तो हम सेंटीमीटर के हिसाब से ही अपना साइज़ चेक करेंगे। तो यहाँ पर अगर मैं यूके इंडिया में जाऊँगी एंड सेंटीमीटर में चेक करूँगी तो मेरी जो बेलीज़ का साइज़ आया था वो 23.5 आया था। अब मैं सर्च करती हूँ कि क्या यहाँ पर हील टू टो 23.5 मेंशन है। तो यहाँ पर 23.5 मेंशन किया गया है एंड क्योंकि मुझे ये साइज़ चेक करना है यूके में तो यूके के साइज़ के अकॉर्डिंग जो मेरा साइज़ बैठेगा वो बैठेगा फोर नंबर, क्योंकि 23.5 में यहाँ पर फोर मेंशन किया गया है। तो इस अकॉर्डिंग मुझे यूके फोर अपने लिए ऑर्डर करना पड़ेगा। अब हम चेक कर लेते हैं किसी शू का भी साइज़ कि हमें कैसे ऑर्डर करना है। तो यहाँ पर ये मैंने शूज़ ओपन कर लिए हैं। यहाँ पर भी जो साइज़ मेंशन किए गए हैं वो यूके में मेंशन किए गए हैं। ना अब मैं इसकी भी साइज़ गाइड ओपन कर लेती हूँ और इसको स्विच कर लेती हूँ सेंटीमीटर में, क्योंकि ये शूज़ है तो मुझे एक नंबर ऊपर ऑर्डर करना पड़ेगा, तो उस अकॉर्डिंग 24.5 मुझे देखना पड़ेगा। एंड 24.5 के अकॉर्डिंग जो साइज़ मेरा बैठता है वो सिक्स नंबर बैठता है। सो इस अकॉर्डिंग मुझे सिक्स नंबर अपने लिए ऑर्डर करना पड़ेगा। सो, अपने साइज़ के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर सिक्स यहाँ से सिलेक्ट कर लूँगी। तो ये प्रोसेस था अमेज़ोन का। अब मैं आपको दिखा देती हूँ मिंत्रा पे आपको कैसे ऑर्डर करना है। तो पहले मैं सर्च कर लेती हूँ बेलीज़ फॉर वुमेंस। तो यहाँ पर बेलीज़ ओपन हो गई है। अब मैं पहली बेली क्लिक कर लेती हूँ और इसका चेक करती हूँ कि मुझे कौन सा साइज़ ऑर्डर करना है। यहाँ जो साइज़ गिवन है यूरो में हमें गिवन है और साइज़ चार्ट पे हम चलते हैं। साइज़ चार्ट पे यहाँ पे यूके, यूएस, यूरो हर फॉर्म में आपको मिल जाएगा, क्योंकि हमने चेक किया था सेंटीमीटर में और ये हम ऑर्डर कर रहे हैं बेलीज़, तो उस अकॉर्डिंग 23.5 मेरा आया था और 23.5 यहाँ पर नहीं है, 23.3 है। तो छोटा ना ऑर्डर करके मैं 24 अपने लिए ऑर्डर करूँगी। तो 24 के अकॉर्डिंग जो मेरा साइज़ बैठता है वो 38 बैठता है। नाउ जब मैं ऑर्डर करूँगी तो मैं अपना साइज़ 38 सेलेक्ट कर लूँगी। तो ये तो केस था बैलीज़ का। अब हम चेक कर लेते हैं shoes का भी। तो shoes के लिए पहले मैं सर्च कर लेती हूँ यहाँ पर वुमेन shoes. ये shoes ओपन हो गए हैं और कोई भी एक shoes मैं सिलेक्ट कर लेती हूँ। सपोज़ मैंने ये एडिडास का shoes सिलेक्ट कर लिया है। नाउ अब मुझे चेक करना है अपना साइज़, क्योंकि मेरे शू का जो साइज़ आया था वो 24.5 आया था। यहाँ पे यूके में हमें साइज़ गिवन है, ये साइज़ चार्ट ओपन कर लिया है। सो 24.5 के अकॉर्डिंग जो मेरा साइज़ बैठेगा वो 6 नंबर बैठेगा, क्योंकि 24.5 पर यूके में यहाँ पर 6 मेंशन किया गया है, तो मैं 6 को सिलेक्ट कर लूँगी। तो जब मुझे अपने लिए शू ऑर्डर करना होगा तो मैं यहाँ पर 6 नंबर सिलेक्ट करके अपने लिए एग्जैक्ट साइज़ का शू ऑर्डर कर लूँगी। अब हम चेक कर लेते हैं फ़्लिपकार्ट पे भी कि हमें फ़्लिपकार्ट पे कैसे सिलेक्ट करना है। सर्च में मैंने चेक कर लिया है वुमेन बेलीज़। सो पहले मैं बेलीज़ ओपन कर लेती हूँ। सो यहाँ पर बेलीज़ ओपन हो गई है। कोई भी एक बेली मैं ओपन कर लेती हूँ पहले। अब चेक करती हूँ साइज़। सो यहाँ पे यूके इंडिया में दिया गया है साइज़ एंड साइड में हमें साइज़ चार्ट मिल जाएगा। नाउ यहाँ पर मैं साइज़ चार्ट ओपन कर लेती हूँ। यूके इंडिया में मुझे चेक करना है एंड मेरी जो फुट की लेंथ आई थी वो 23.5 आई थी, तो उस अकॉर्डिंग जो यूके इंडिया का साइज़ बैठेगा वो 7 नंबर बैठेगा। तो जब मैं अपने लिए बेलीज़ ऑर्डर करूँगी तो मैं यहाँ पर 7 सेलेक्ट करके ऑर्डर कर दूँगी। तो ये था बेलीज़ का। अब मैं चेक कर लेती हूँ shoes का भी। तो पहले मैं सर्च कर लेती हूँ वुमेन shoes. तो यहाँ पर shoes ओपन हो गए हैं। कोई भी एक shoes मैं ओपन कर लेती हूँ। सपोज़ मैंने यहाँ पर ये एडिडास का shoes ओपन कर लिया है। नाउ मुझे साइज़ चेक करना है, क्योंकि अब मुझे शू ऑर्डर कर रही हूँ तो मुझे 24.5 के अकॉर्डिंग चेक करना पड़ेगा। यहाँ पर भी जो साइज़ है यूके इंडिया में है एंड मेरा साइज़ आया था 24.5, तो उस अकॉर्डिंग मुझे 6 नंबर का shoes अपने लिए ऑर्डर करना पड़ेगा। सो, जब मैं अपने लिए shoes ऑर्डर करूँगी तो मैं 6 नंबर सेलेक्ट करके ऑर्डर कर दूँगी। सो, ये था फ्लिपकार्ट, अमेज़ॉन एंड मिंत्रा पे आप कैसे ऑर्डर कर सकते हैं अपने shoes का डिस्क्रिप्शन।
सो आई होप आपके लिए आज की वीडियो यूज़फुल रहे और जिन लोगों को कन्फ्यूजन था इस रिगार्डिंग उनके कन्फ्यूजन दूर हो पाए हो। सो, मिलते हैं फिर किसी और दिन किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए tata bye bye, take care and as always धन्यवाद।